तो हेलो एवरीवन, अगर आप चाहते हैं कि जो हमारा यहाँ पर फ़ोटो कुछ दिख रहा है फोल्डर पर हम फ़ोटो अप्लाई कर दें कि ताकि हमारा फोल्डर इस तरह से ना रहे और हमारा फ़ोटो फोल्डर पर दिखाई दे, तो किस तरह से आप लगाना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम कुछ फोल्डर्स जैसे क्रिएट किए हुए हैं और यहाँ पर कुछ फ़ोटो हमारा है, तो ये फ़ोटो हम फोल्डर पर लगाने वाले हैं इस video में, ठीक है। तो ये फ़ोटो पर आप सिंपल सा राइट क्लिक करेंगे और एडिट वाले ऑप्शन में आ जाएंगे तो आपका फ़ोटो पेंट में खुल जाएगा, ठीक है। और यहाँ एक ऑप्शन मिलता है आपको रिसाइज का। रिसाइज में आप क्लिक करेंगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेगा, परसेंटेज और पिक्सल पर। पिक्सल पर आपको क्लिक करना होगा और इस खानों में आपको हॉरिजॉन्टल वाले में आपको सिक्सटी टाइप करेंगे, ठीक है। सिक्सटी टाइप करने के बाद यहाँ एक ऑप्शन मिलता है चेक अनचेक का, इसे चेक ही रहने देना होगा और ओके प्रेस कर देना होगा। Then आपका फ़ोटो रिसाइज हो जाएगा। आपको सेव करते समय यहाँ पर दो चीज़ें आपको बेहद ख्याल रखना होता है। सेव एज पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद सेव एज टाइप वाले में 24 बिट BMP file आपको चूज करना होगा, ठीक है। यहाँ पर चूज करने के बाद यहाँ फोटो फाइल नेम पर जो भी फाइल का नाम देना है दे दीजिएगा। उसका बाद उसका एक्सटेंशन डॉट आई सी ओ, ठीक है, देना होगा। देने के बाद ओके प्रेस करेंगे। आप जिस भी लोकेशन पर सेव करना चाहते हैं सेव कर सकते हैं। Then मैंने डेस्कटॉप पर सेव किया है, ठीक है। तो यह मेरा फ़ोटो है icon वाला, और सेकंड फ़ोटो जो मैंने है उसे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इस फोटो को हमको लगाना है। Then जो सेकंड फोटो है उसी तरह से इस पर भी हम वर्क अप्लाई करने वाले हैं। Then इस पर राइट क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद एडिट में आते हैं। एडिट में आने के बाद आपका फोटो पेंट में खुल जाएगा। उसके बाद रिसाइज करते हैं, पिक्सल पर क्लिक करके यहाँ पर सिक्सटी टाइप करते हैं, ठीक है, और ओके प्रेस कर देते हैं। उसके बाद सेव एज पर वही चीज़ें हम वर्क करेंगे। फाइल का नाम जो भी देना होगा आपको दे दीजिएगा, लेकिन जो उसका एक्सटेंशन है डॉट आई सी ओ आपको देना होगा, ठीक है। और उसका जो फाइल सेव एज टाइप है 24 बिट BMP file आपको चूज करना होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए हमारा ये चीज़ हो गया। अब हमको करना क्या है, फाइल पर क्लिक करना है राइट, और राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज में आना है और इस तरह से डायलॉग बॉक्स मिलेगा। कस्टमाइज में क्लिक करके चेंज icon पर क्लिक करना होगा। Then आपका इस तरह से डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और यहाँ पर ब्राउजर पर क्लिक करना होगा, ठीक है। और यहाँ पर जिस भी लोकेशन पर आप फोटो रखे रहेंगे वहाँ पर जाना होगा और उस फाइल फ़ोटो को क्लिक करके ओपन पर क्लिक करना होगा, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर ओके प्रेस करना होगा और उसके बाद अप्लाई करेंगे और ओके प्रेस कर देंगे। Then आपका फ़ोटो और फोल्डर पर अप्लाई हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। सेकेंड पोजीशन पर उसी फ़ोटो को हम करते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर राइट क्लिक करके कस्टमाइज में जाते हैं, चेंज icon, फिर ब्राउज़र में लोकेशन पर जाते हैं जहाँ फ़ोटो रखे हैं और फ़ोटो पर क्लिक करके ओपन करते हैं। ओके, अप्लाई, ओके। देन आप देख सकते हैं कि जो हमारा फ़ोटो था, ठीक है, यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। दोस्तों एक काम और यहाँ पर क्लियर कर देते हैं हम कि अगर वो फ़ोटो जो हमने icon के लिए बनाया था, अगर वो फ़ोटो अगर आप डिलीट कर देते हैं गलती से, तो देखिए यहाँ पर हट गया, ठीक है। मैंने डिलीट करके आपको दिखाया है और उससे फ़ोटो को अनडू करेंगे, ठीक है, और उसके बाद रिफ्रेश करेंगे तो आपका फ़ोटो ऑटोमेटिकली उस फोल्डर पर लग जाएगा, ठीक है। यानी कि उस फ़ोटो को सेलेक्ट करके आप किसी फोल्डर या फाइल में हाइड कर दीजिएगा, तो जहाँ पर भी रहेगा तो उस फोल्डर पर लगा रहेगा, वरना आप डिलीट कर देंगे तो वहाँ से हट जाएगा। आई होप ये video आप लोगों को अच्छा लगा हो तो video को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।